Hello everyone, दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म भरते समय बहुत सारे लोगों को passport size photo की ज़रूरत पड़ती है या फिर ऑफलाइन भरती है उस टाइम भी passport size photo की ज़रूरत पड़ती है। तो आज के वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास कंप्यूटर, डेस्कटॉप या लैपटॉप नहीं है तो आप मोबाइल से ही कैसे passport size photo बना सकते हैं और उसका सही यूज़ कर सकते हैं। चाहे आप passport size photo बनाना चाहते हो, चाहे आप pan card size photo बनाना चाहते हो, किसी भी साइज़ का फ़ोटो आप मोबाइल के थ्रू बना सकते हो। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाने का है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखने का है passport size photo maker. तो आपको यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन जो दिख रहा है पासपोर्ट फोटो मेकर, ये लोगों को आप देख लीजिएगा, उसे ही आपको इंस्टॉल करना है। सबसे पहला पेज आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे परमिशन मांग रहा है, आपको अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पे आप स्टार्ट देख रहे हैं, स्टार्ट पर क्लिक करना है। ये 3 ऑप्शन आ जाएंगे, सेलेक्ट टाइप, सेलेक्ट कंट्री और सेलेक्ट फोटो। तो मैं पहले वाले ऑप्शन में जाता हूँ। फिर यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपके फ़ोटो के साइज क्या होना चाहिए, पासपोर्ट साइज होना चाहिए, वीज़ा साइज होना चाहिए, स्टैम्प साइज होना चाहिए, पैन कार्ड साइज होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर पासपोर्ट साइज सेलेक्ट करता हूँ। फिर यहाँ पर आपसे कंट्री पूछा जा रहा है, आप जिस भी कंट्री में रहते हो आप यहाँ पे वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट फ़ोटो वाले ऑप्शन में जाने का है, उसको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपके सामने ये दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक कैमरा और एक गैलरी। कैमरा में जाकर आप तुरंत ही फ़ोटो को क्लिक कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं, और गैलरी में जो आपका पहले से कोई फ़ोटो सेव है उसका आप यूज़ कर सकते हैं सेलेक्ट करके। तो फिर मैं गैलरी में जाता हूँ। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाता है। इसे आप यहाँ से लेफ्ट कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं। ये सेकंड वाला ऑप्शन भी वही है, और इसे आप हॉरिजॉन्टल कर सकते हैं, आप चाहे ऐसे कर सकते हैं, ऐसे स्लिप कर सकते हैं। और ये वर्टिकल का है, आप चाहे ऊपर नीचे कर सकते हैं। सब होने के बाद आप यहाँ पे इसे डन कर सकते हैं। और ये आपका, इसे आप थोड़ा रोटेट कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोटो थोड़ा टेढ़ा है तो आप इसे थोड़ा सीधा भी कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा सीधा कर लेता हूँ। उसके बाद आप इसे डन कीजिए। उसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपका दिखाएगा कि आपको कितना इमेज लेना है। मैं चाहे तो आपका passport size photo चाहिए तो मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये तो मैंने आज ऐसे ही फ़ोटो ले लिया है ताकि मुझे आपका वीडियो बना के देना पड़े। तो चलिए मैं ऐसे सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर डन करना है।
फिर आपके सामने ये पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप बीजी चेंजर में जाके यहाँ पर आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। मैं जाता हूँ, देखिए आपका ये ब्लू कलर पहले से कोई सेलेक्ट किया हुआ था तो आप ब्लू कलर चाहे तो ब्लू कर सकते हैं, रेड चाहे तो रेड, ग्रीन चाहे तो ग्रीन, चाहे तो वाइट ही रख सकते हैं। मैं यहाँ पर ब्लू कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको ये वाला सेलेक्ट करने के बाद डन करना है। डन करने के बाद आपको सब ओके हो गया है तो फिर यहाँ पे आपको ये वाला बॉर्डर भी आप चाहे तो दे सकते हैं। यहाँ पे वाइट कलर का बॉर्डर चाहे तो आप बॉर्डर दे सकते हैं। आप इसे थोड़ा थिकनेस भी बढ़ा सकते हैं बॉर्डर का, देखिए पतला मोटा ऐसा थिकनेस बढ़ा सकते हैं। ठीक है, वो होने के बाद अब इसे भी डन कर लीजिए। अगर आपने थिकनेस सही से बढ़ा दिया है तो डन कर लीजिए। बॉर्डर होने के बाद आपको यहाँ पे अफेक्ट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, अफेक्ट वाला ऑप्शन में जाने का है। फिर यहाँ पर आप चाहे तो ब्राइटनेस भी बढ़ा सकते हैं, आपका फोटो का अगर आपको ब्राइटनेस बढ़ाना वो बढ़ा सकते हैं। ये कॉन्ट्रास्ट है, आप कॉन्ट्रास्ट भी बढ़ा सकते हैं आप चाहे तो। ठीक है, फिर उसके बाद आपको डन कर देने का है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, कॉपीज के और सेव के। सेव में जाके आप इसे गैलरी में सेव कर सकते हैं और कॉपीज में जाके आपको कितने कॉपी चाहिए उस पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आपको इतने सारे ऑप्शन आ रहे हैं, आपको A7 चाहिए, A6 चाहिए, A5 चाहिए या A4 चाहिए। तो मैं पहले यहाँ पर A4 में जाऊँगा। A4 में जाऊँगा तो आपका फोटो ऐसे बन के तैयार हो जाएगा। आप चाहे तो इसका प्रीव्यू कर सकते हैं, फिर आप इसे सेव कर सकते हैं। सेव बटन में क्लिक करने से आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं, JPEG, PNG या WEBG। आप कौन से फॉर्म में इसे सेव करना चाहते हैं। अगर आप PNG form में सेव करना चाहते हो तो PNG में क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है अगर PNG form में आपको देखना है तो आपको एडवर्टाइज को देखना पड़ेगा, तो आप इसे यस कीजिए, एडवर्टाइज को देखिए। इस एडवर्टाइज को आपको पूरा देखना होगा। पूरा एडवर्टाइज देखने के बाद इसे आप क्रॉस कर दीजिए। उसके बाद ये इमेज आपका PNG form में सेव हो चुका है। आप इसे पहले क्रॉस कर दीजिए। यहाँ पर आप चाहे तो जाके देख सकते हैं व्यू में जाके कि आपका फोटो कैसे अपलोड हुआ है। गैलरी में जाइए, देखिए आपका ये passport size photo बन के रेडी हो चुका है। बैक जाइए।
यहाँ पर फिर सेकंड ऑप्शन है प्रिंट का ऑप्शन। आप चाहे तो प्रिंट में कॉल करके अपने मोबाइल से ही इसको प्रिंट कर सकते हैं अगर आपके पास प्रिंटर है तो। और ये तीसरा ऑप्शन है शेयर का ऑप्शन। आप शेयर में क्लिक करके आप इसे किसी को भी शेयर कर सकते हैं, चाहे आप व्हाट्सएप में शेयर करना चाहे तो।
तो दोस्तों ये था मोबाइल से passport size photo बनाने का तरीका। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।